नमस्कार दर्शकों, आज हमारा एक विषय जो है वो रहेगा फ्रोजन शोल्डर। हमारे कंधे का दर्द जो है ये आम समस्या हो चुकी है और इसका होने का कारण भी कोई ज़्यादा बड़ा नहीं होता, सामान्य सा कारण होता है। आ, कई बार एक करवट सो जाते हैं, बहुत ज़्यादा देर सो जाते हैं, हाथ को ऐसे रख लेते हैं, तो उसकी वजह से जो है यहाँ पर कंधे में दर्द आता है। और ज़्यादातर मामलों में हाथ अगर उठाते हैं तो कईयों का इतना होता है और ऐसे ऐसे जोर लगाकर इतना तक उठा सकते हैं। ये जिसको समस्या हो जाती है उनको पता होता है कि क्या तकलीफ़ है। तो आज हम फ्रोजन शोल्डर की 10 क्रियाएं आपको बताएंगे और वो अगर आप नियमित रूप से करते हैं तो आपको बहुत लाभ हो जाएगा। और मुख्य रूप से ये जोड़ है हमारा बेरिंग, मान लीजिए उसके ऊपर हाथ जो है वो घूमता रहता है, हड्डियां घूमती हैं, उस बेरिंग को हम सही पोस्चर में लेकर आएंगे। बस इतना ही बात है, किसी की आवश्यकता नहीं, आप खुद अपने हाथ से इसको कर सकते हैं। अब इसकी जो शुरुआत है वो कैसे करना है, आपको सुखासन में, पद्मासन में, अर्ध पद्मासन में, किसी भी आसन में बैठ जाए, सीधा बैठना है, कमर सीधी। सबसे पहला हमें उन नसों को वार्म अप करना है जो हमारे कंधे से जुड़ी हुई है। पहला है अंगूठा, अंगूठे के ये जड़ों में जो नस है, जो वेन है, ये वेन हमारे कंधे से होते हुए गर्दन तक जाती है। तो ये गर्दन की भी वेन है, इसको रोज़ सुबह सुबह एक मिनट तक हम ऐसे स्टिमुलेट कर सकते हैं। बहुत लाभ मिलने वाली चीज़ है ये। और इस क्रिया को हमें शुरुआत में फ्रोजन शोल्डर की जब भी हम एक्सरसाइज शुरू करें उसके लिए करना है। बस थोड़ा सा वार्म अप, कदम ताल मैंने आपको बताया हुआ है, कदम ताल ज़रूर करना। फिर कलाइयों पर इस तरीके से, फिर दूसरी कलाई पर। इससे क्या होगा, आपके हाथ में जो नसें हैं इसमें ब्लड का सर्कुलेशन चल पड़ेगा, उसका इफेक्ट अच्छा आएगा आपको। इसलिए ये शुरुआत इसी से हम करवा रहे हैं। फ्रोजन शोल्डर, कंधे का दर्द, ये सारी समस्याओं में आपको बहुत लाभ रहेगा। इसके अलावा भी गर्दन का, यहाँ पर फ्रंट का ये जो पेन आता है, इस सारे पेन में आपको रिलीफ मिलेगा। और एक बार आप मेरे साथ करिएगा, करने पर ही आपको हाथों हाथ रिलीफ इसका मिल जाएगा। फिर उसके बाद में कोहनियों के ऊपर इस तरीके से यहाँ, फिर कोहनियों के ऊपर, पहले कोहनी के नीचे, फिर कोहनी के ऊपर, इस तरीके से। ये करते ही बहुत अच्छा रिलीफ महसूस होता है, बहुत अच्छा लगता है जब हमारे शरीर में ब्लड का, रक्त का संचरण सही गति से जाता है इस तरीके से। ये हमारा शुरुआत। अब पहला क्या करना, घुटने पर हाथ, श्वासों का पूरा ध्यान रखना, एक एक श्वास का इसके अंदर हम जो है टेक्निक का ध्यान रखेंगे। श्वास भरते हुए कंधे को पीछे की ओर लेकर जाना। देखिए आगे जब ये कंधा श्रिंक हो जाता है, आपस में हड्डियां भिड़नी शुरू हो जाती है, तब हमारा हाथ ऊपर नहीं उठता। और ये हाथ ऊपर नहीं उठना बहुत आम समस्या है। इस समस्या को अगर फ्रोजन शोल्डर नहीं भी है, आपको लगे हाथ में थोड़ा सा दर्द आ रहा है, यहाँ ऊपर दर्द आता है इस जगह भी, तो ये जितनी भी हम दस क्रियाएं कर रहे हैं ये सारी की सारी हमारे कंधे को सही करने के लिए, ब्लड का सर्कुलेशन पहुंचाने के लिए है। तो श्वास भरते हुए पहला कंधे को पीछे की ओर धकेलना और गर्दन को पीछे की ओर इस तरीके से।
श्वास छोड़ते हुए रिलैक्स। अब हालांकि मैं थोड़ा सा जल्दी कर रहा हूँ, 10-10 सेकंड का कर रहा हूँ, आप 15 सेकंड 20 सेकंड तक इसको स्टे कर सकते हैं। श्वास भरते हुए जितनी देर आप श्वास रोक सकते हैं उतनी देर स्टे करिए। कंधे को पूरा पीछे की ओर धकेलना, पीछे। श्वास छोड़ते हुए आगे, श्वास भरते हुए पीछे। तीन तीन बार करना है। पहले दिन तीन तीन बार, फिर अगले दिन 4 बार, फिर उससे अगले दिन 5 बार। आपको लगे कि 5 बार सफिशिएंट है तो ठीक है, 5 बार करते जाएं, 15-20 दिन तक लगातार करें। श्वास छोड़ते हुए रिलैक्स। ये हमारा एक क्रिया। श्वास भरते हुए ये हमने फ्रंट भाग को थोड़ा खींचा है। अब करना है श्वास भरते हुए ऊपर, पूरा हाथों को पूरा ऊपर की ओर खींचना, ऐसे कंधे को जितना ऊपर खींच सकते हैं उतना खींचना। और हमारी गर्दन की नसों के आसपास का जो ब्लड सर्कुलेशन है वो इससे चलेगा। कंधे के ऊपर का हिस्सा इससे खींचेगा और हमारी बगल के बगल के नीचे की जो हड्डी है वहां पर ब्लड का सर्कुलेशन जाएगा। श्वास भरते हुए, श्वास छोड़ते हुए डाउन। श्वास भरते हुए हाथों को घुटनों पर और हाथों को थोड़ा और ऊपर खींचना, कंधे को और ऊपर की ओर दबाव देना। श्वास भरते हुए, इससे आपके गर्दन की नसों को भी बहुत रिलैक्स मिलेगा। ये वो क्रियाएं मैं आपको बता रहा हूं जो हजारों रुपए देकर भी आप कहीं सीख नहीं पाएंगे। ये बहुत अनुभव की कुछ बातें हैं जो आपको योग में कहीं-कहीं देखने को मिलती है। फ्रोजन शोल्डर के लिए, कंधे के दर्द के लिए श्वास भरते हुए ये विशेष डिमांड थी, बहुत सारे लोगों ने कमेंट्स में कहा कंधे के दर्द के बारे में बताया। हालांकि मैंने धन, अकर्ण धनुरासन का एक वीडियो बनाया, उसमें भी कंधे में बहुत इफेक्ट आता है, लेकिन ये जो है ये पूरा यहाँ से लेकर और यहाँ पीछे की कमर तक, ये पूरे के पूरे हिस्से के लिए बहुत बढ़िया है। हाथों की सुन्न भी इससे दूर होती है और कंधे की जकड़न, हाथों की जकड़न निकलती है। आजकल मोबाइल हाथ में रखते हैं हम तो ये जकड़न आ जाती है, ये जकड़न भी इससे निकलती है। दूसरा, जो कंप्यूटर पे सारे दिन वर्क करते हैं, गर्दन ऐसे रहती है, उनके लिए बहुत बढ़िया। हाथ ऐसे सामने रहती है, कोहनियों में दर्द आ जाता है, उनके लिए भी ये सामने ऐसे हाथ जो रखते हैं, माताएं मैंने रोटी ऐसे बनाती हैं, कपड़े ऐसे धोती है, तो ये हाथों में दर्द आ सकता है, तो उनके लिए बहुत शानदार है। ये हमारी दो क्रिया है। तीसरी, हाथों को ग्रिप करना है, सिर के पीछे लेकर जाना है। श्वास भरते हुए कोहनियों को पीछे की ओर धकेलना और गर्दन को भी पीछे की ओर धकेलना, और हथेलियों को कोशिश करें आगे की ओर धकेलें, इस तरीके से। श्वास भरते हुए पूरी ताकत लगाएं, कंपन आना चाहिए कंधे के बीच में, पीछे के हिस्से में आपको कंपन आएगा। श्वास छोड़ते हुए कोहनियों को आगे टच करें। जिनको सर्वाइकल है वो गर्दन आगे ना झुकाएं, और जिनको सर्वाइकल नहीं है वो आराम से आगे झुका सकते हैं। जिनको सर्वाइकल है वो गर्दन को ऐसा सीधा ही रखें, ऐसे।
श्वास भरते हुए ये सर्वाइकल में भी आपको अच्छा रिलीफ करेगा, आपको अच्छा फील होगा। श्वास भरते हुए, श्वास छोड़ते हुए, ये एक छोटा सा पैकेज है आपके लिए, कॉम्बो बनाता रहता हूं मैं। तो ये आपके फ्रोजन शोल्डर, सर्वाइकल, कंधे का दर्द, कई बार सीने में भी आपके दर्द आता है, सीने में ऊपर के हिस्से में वायु का पेन होता है, उसमें भी आपको रिलीफ करेगा। हार्ट का पेन अलग होता है, हार्ट का तो एंजाइना पेन होता है, वो जो है हमारे सेंटर पार्ट में आता है। हम लोग साइड के दर्द को भी हार्ट का पेन समझ लेते हैं। श्वास छोड़ते हुए आगे, श्वास भरते हुए, श्वास छोड़ते हुए रिलैक्स। ये हमारी तीन नंबर क्रिया। चार नंबर, हाथों को आपस में ऐसे ग्रिप करें इस तरीके से, सिर के ऊपर हाथ को ऐसे रखें और पूरी ताकत के साथ, ये जिनको कंधे का दर्द है बहुत लाभ करेगा। ऐसे दोनों हाथों को ऐसे ग्रिप ऐसे किया हुआ है और दोनों तरफ खींचना, नीचे की ओर, कोहनियों को नीचे की ओर लेकर जाओ, कोहनियों को जितना नीचे खींच सकते हो खींचिए। कंधे के ऊपर की नसें बहुत शानदार खींचेगी इससे। पूरी ताकत लगाना, कंपन आना चाहिए कंधे में, हाथ में पूरा कंपन आएगा। इससे हमारे कंधे के ऊपर की नसों में ब्लड का सर्कुलेशन चलेगा। आपको हाथों हाथ इसका ऐसा शांति सी महसूस होगी जैसे खून चल पड़ा है। श्वास छोड़ते हुए रिलैक्स, पुनः श्वास भरते हुए श्वासों का ध्यान रखना साथ में। बहुत बड़ी समस्या है साहब, जिसको फ्रोजन शोल्डर होता है, जिसको कंधे में दर्द होता है, उसी को पता होता है। श्वास भरते हुए, श्वास छोड़ते हुए, और जिनको नहीं है ना वो तो सब कर ही लीजिए। कंधे की इतनी शानदार क्रिया है, धीरे धीरे आदमी की उम्र ढलती है तो कंधा नीचे झुकता जाता है, उसका ये कंधा नहीं झुकेगा, उसकी नसों में ब्लड का सर्कुलेशन अच्छा रहेगा तो आपको बहुत अच्छा फील होगा। वरना हाथ कंधे लटकते जाते हैं और हमारा शरीर बहुत हल्का यहाँ से कमजोर हो जाता है। रिलैक्स, पुनः श्वास भरते हुए, श्वास छोड़ते हुए रिलैक्स। ये हमारी चार नंबर क्रिया हो गई। अब पांचवी क्रिया, पांचवी क्रिया है कंधे को पीछे से खोलना। यहाँ पर ये जो जोड़ है ना, बस इसमें कहीं ना कहीं हड्डियां भिड़ती है तभी दर्द होता है। तो इसको कैसे करना देख लीजिए। दाहिना हाथ आगे से साइड में ले लीजिए, बाएं हाथ को कोहनी के नीचे से ऐसे पकड़ना है और चेहरे के ऊपर लगाना और चेहरे को पीछे की ओर धकेलना ऐसे। अब इस हाथ को ये अगर फ्री है तो इसको कंधे पर भी रख सकते हैं या ऐसे भी रख सकते हैं। श्वास छोड़ते हुए, इसको छोड़ते हुए करना ऐसे। जितना गर्दन को दबाएंगे उतना कंधा दबेगा और कंधे के पीछे की जो नसें हैं वो खुलेंगी, हड्डियां आपस में जो भिड़ती हैं वो खुल जाएंगी। श्वास भरते हुए रिलैक्स। दाहिने हाथ से किया वैसे ही बाएं हाथ से, ये बायां हाथ दाहिने हाथ के ऊपर, दाहिने हाथ को दाहिनी साइड में चेहरे के ऊपर लगाएंगे, ये हाथ इसके अंदर फंसा रहेगा और श्वास छोड़ते हुए पीछे की ओर देखना, कोशिश करो, कंधा एकदम खिंच जाएगा, ब्लड का सर्कुलेशन एकदम कंधे में आ जाएगा, आपको बहुत सुकून महसूस होगा। ये स्ट्रेचिंग की एक्सरसाइजें हैं सारी। श्वास भरते हुए रिलैक्स। एक बार और बता देता हूं, दाहिना हाथ ऊपर, बायां हाथ नीचे, इस तरीके से ग्रिप कर लीजिए। चेहरे पर हाथ, श्वास छोड़ते हुए पीछे की ओर खींचना, श्वास भरते हुए रिलैक्स। ऐसे ही बायां हाथ ऊपर, दाहिना हाथ नीचे और श्वास छोड़ते हुए पीछे की ओर रिलैक्स। ये हमारा फ्रोजन शोल्डर के लिए पांचवी क्रिया। आप करेंगे लेट कर कुछ क्रियाएं हैं। इसमें आपको गोल जो तकिया होता है, जो मसंड जिसको कहते हैं, इसका प्रयोग करना है। इसमें दो क्रियाएं इसी के ऊपर होगी, दो तीन क्रियाएं इसी पर होगी, आपको उससे और अच्छा रिलीफ आपको महसूस होगा। हम लोग जितने भी स्ट्रेचिंग के जो क्रियाएं करते हैं, ये ग्रेविटी के हिसाब से होता है। जब भूमि की, धरती की जो ग्रेविटी है, वो ग्रेविटी हमारे अंगों के किस साइड में है, ग्रेविटी के विपरीत हम जिन अंगों को खींचते हैं उन्हीं अंगों में ब्लड का सर्कुलेशन चलता है। तो इस साइंस को आपको समझना पड़ेगा और उसके साथ श्वासों का कॉम्बिनेशन, ये अगर करेंगे और नियमित रूप से करेंगे तो लाभ मिलना ही मिलना है। ऐसा हो ही नहीं सकता कि हमें लाभ ना मिले। बस थोड़ी सी करने की क्रिया में अपनी गंभीर बीमारियों का ध्यान करें। किसी को गंभीर बीमारी है, हार्ट की प्रॉब्लम है, बीपी है, तो थोड़ा खींचना तानना थोड़ा कम चाहिए और डॉक्टर से राय लेकर थोड़ा सा कर लीजिएगा। देखिए, हम भले के लिए कर रहे हैं, कुछ अच्छा सिखाने की कोशिश कर रहे हैं। कहीं हम अपने डॉक्टर खुद हैं, हमें खुद को पता है कि हमारी तकलीफ़ क्या है। उस तकलीफ़ में उस तकलीफ़ में जो चीज़ नहीं हो पाती वो नहीं करना है, ये ध्यान रखना। ज़बरदस्ती शरीर के साथ नहीं करना। बहुत सिंपल सिंपल क्रियाएं हैं, उनको समझ के ही इनको आपको जीवन में अपनाना चाहिए। पिलो पर लेटना है, मसंड कहते हैं, पुराना पिलो होता है, ये बड़ा गोल होता है, इस प्रकार का एक बनवा लीजिएगा अगर फ्रोजन शोल्डर है, या बड़े जो पिलो है ऊपर से ऊपर दो तकिए रखकर वैसे भी कर सकते हैं। सिर के नीचे हाथों को रखना, सिर के बिल्कुल नीचे। श्वास छोड़ते हुए तो कोहनियों को आगे लाना। अब श्वास भरते हुए पिलो से भी नीचे कोहनियां जाएगी और जमीन पर टच करने की कोशिश करना। श्वास भरते हुए रुकना है पंद्रह सेकंड, आधा मिनट तक रुक सकते हैं। अगर आपकी श्वास रोकने की कैपेसिटी है तो आधा मिनट तक रुक जाइए। श्वास छोड़ते हुए आप, श्वास भरते हुए कोहनियों को डाउन, पूरा खींचना, तानना।
ये हमारे फ्रंट भाग की नसों को खींचेगा, हमारे कंधे के फ्रंट भाग को खींचेगा, हड्डियों का जो बीच में गैप नहीं है उस गैप, उसमें थोड़ा गैप आ जाएगा और गैप आने से हमारे ब्लड का सर्कुलेशन, वेन्स में जो प्रेशर है वो ठीक होगा और गर्दन की नसों में भी आपको रक्त का संचरण मिलेगा। ये दोनों में ही अच्छा है। श्वास छोड़ते हुए रिलैक्स, श्वास भरते हुए पुनः, और श्वास छोड़ते हुए रिलैक्स। ये हमारी छठी क्रिया। सातवीं, हाथों को वही ग्रिप जो हम बैठकर कर रहे थे, सिर के ऊपर ऐसे रखना है, श्वास भरते हुए पूरा श्वास खींचते हुए ऐसे पूरा तानना है, कोहनियों को जमीन पे लगाने की कोशिश करना, हाथ को सिर के ऊपर रखना और रिलैक्स करना, एकदम रिलैक्स करते हुए करना, कोई जबरदस्ती नहीं, कोई जल्दी नहीं, कोई जल्दबाजी नहीं है हमें, बहुत रिलैक्स करते हुए, श्वास छोड़ते हुए रिलैक्स, पुनः श्वास भरते हुए पूरा तानना है और इस प्रकार शरीर को आधा मिनट कम से कम पिलो के ऊपर आराम से रखना। श्वास छोड़ते हुए रिलैक्स, श्वास भरते हुए पूरा तानते हुए, तानिए, पूरा तानना है, श्वास छोड़िए, रिलैक्स। ये हमारी सात नंबर क्रिया। आठ नंबर, हाथों को ग्रिप करना, श्वास भरते हुए हाथों को पीछे की ओर टिकाना है, रखना है ऐसे। ये सब तीन तीन बार कर सकते हैं। अगर आपको तकलीफ महसूस हो रही है किसी में, जैसे हाथ में दर्द होगा, अभी तो किसी के दर्द नहीं है तो आराम से कर लेगा, लेकिन जिसको दर्द है उसको हाथ उठता नहीं होगा, उसका हाथ को पकड़ के धीरे धीरे ले जाना होगा। तो ये ध्यान रखना, हाथों में कोई ज़बरदस्ती नहीं, कोई जल्दबाजी नहीं और कोई पूर्णता नहीं। अगर हम ऐसा सोचें कि हमारा तो यहाँ जाएगा तभी इफेक्ट आएगा, आपका अगर हाथ ऐसे दर्द हो रहा है और इतना भी जा रहा है, अगर आप इतना भी खींच पा रहे हैं तो भी बहुत है, यहाँ तक भी खींच खींच पा रहे हैं तो बहुत है। ये तो स्वस्थ व्यक्तियों के लिए है कि पूरा ऊपर खींचना। अगर आप यहाँ तक आ जाएं तो बहुत बढ़िया, सोने पे सुहागा है, लेकिन अगर यहाँ नहीं आए तो आप यहाँ तक तो आ सकते हैं कम से कम। ऐसे करना और श्वास भरते हुए पूरा तानना। ये हमारी आठ नंबर क्रिया, रिलैक्स। नौ नंबर क्रिया करनी है। कैसे? चाहे तो इसको खड़े होकर भी कर सकते हैं या बैठकर भी कर सकते हैं। हाथ साइड में, श्वास छोड़ते हुए हाथ आगे, श्वास भरते हुए पीछे, आगे पीछे आगे, ताली बजाना पूरी ताकत के साथ। श्वास भरते हुए पीछे, आगे पीछे, श्वास भरते हुए, श्वास छोड़ते हुए आगे, श्वास भरते हुए। ये जो ताली बजा रहे हैं इससे पूरा ब्लड का सर्कुलेशन यहाँ तक पहुंचेगा और ये जो ऊपर का हिस्सा है इस जगह, इस जगह आपको इफेक्ट महसूस होगा। तो ताली बजाना है पूरी ताकत के साथ, नसों में ब्लड का सर्कुलेशन जाना चाहिए।
हाथ जैसे प्रेशर से आ रहे हैं और तालियों से रुकने चाहिए। ये हमारा ताली का पांच बार बजाइए, फिर अगले दिन थोड़ा बढ़ा दीजिए, दो बार बढ़ा दीजिए, फिर और दो बार बढ़ा दीजिए, ऐसे दस बार, पंद्रह बार, बीस बार, जैसा आपके शरीर कहे, खुद का शरीर कहे उसी हिसाब से करना। अब जो दसवां नंबर, दस नंबर है, इसका पूरी ताकत के साथ श्वास छोड़ते हुए और बहुत आराम से करना है, ऐसे नहीं झटके से लगातार करते जाए। रिलैक्स। ये हमारा दस नंबर क्रिया हो गई फ्रोजन शोल्डर, कंधे के दर्द के लिए। आप ये तीस, तीन तीन बार करेंगे, दस क्रियाएं तीस बार हो गई। तीस बार में आपको लगेगा कि कंधे में जैसे खून सा चल पड़ा है, कंधा थोड़ा रिलैक्स हुआ है, जकड़न निकली है। जिनको कंधे में जकड़न हो, गर्दन में ऐसे जकड़न रह जाती है, गर्दन भी ऐसे हिलती नहीं, कंधा हिलता नहीं, कंधा पीछे नहीं जाता, आगे झुकना ऐसे शुरू हो जाता है। ऐसे लोगों के लिए ये दस क्रियाएं बहुत शानदार है। ये कॉम्बो आप लोगों के लिए बनाया है और ये कॉम्बो आपको लाभ करे, ऐसा हमारा प्रयास है। तो आप जीवन में स्वस्थ रहें, मस्त रहें, ऐसी क्रियाएं हम लोग आप तक लेकर आते रहेंगे। और भी बहुत सारे कमेंट्स में मुझसे रूमेटाइड आर्थराइटिस के बारे में, पाइल्स के बारे में बहुत सारे लोगों ने पूछा है। मैं इसके ऊपर थोड़ा रिसर्च वर्क कर रहा हूँ, करने के बाद में आप तक वो वीडियो ज़रूर लेकर आऊँगा। देखिए, कोई कपोल कल्पना नहीं और कोई गप नहीं, वो चीज़ नहीं होनी चाहिए। जो चीज़ आपको बताएं उसके ऊपर कुछ रिसर्च होना चाहिए, कुछ वर्क होना चाहिए, तभी आप तक पहुंचाए तो हमारा भी बताए का फ़र्क होता है और आपका भी सुनने का एक मज़ा आता है। तो आ, पूरी चीज़ पूरी तरीके से पहुंचे, ये हमारा प्रयास रहता है। तो अब मेरे साथी घनश्याम के साथ मैं Dr.Manoj Yogacharya Trinetra TV के लिए लेता हूँ इजाज़त। नमस्कार।